Hello and welcome everyone. अब तक हमने Indian polity सेगमेंट में पिछले लेक्चर में देखा था कि हमने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा कि हमें अपने अपकमिंग लेक्चर में क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है और किस सीरीज में हम पढ़ेंगे, ये हमने देखा था। फिर हमने टाइप्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन देखा और हमने साथ ही ये भी देखा कि भारत में किस प्रकार का संविधान लागू है। हमने रिटन कॉन्स्टिट्यूशन देखा, नॉन रिटन या अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन भी देखा, फ्लेक्सिबल एंड रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन को भी देखा। तो आज के इस लेक्चर में जो मैंने पिछले इंट्रोडक्टरी पार्ट में जो मैंने बताया था कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, जो कि क्या होता है संवैधानिक विकास जिसे हम कहते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा ओवरव्यू तो मैंने दिया था, पर आज क्या करेंगे हम थोड़ा सा उसको और डिटेल में ले चलेंगे। तो आज के लेक्चर को आइए शुरू करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट से शुरू करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, संवैधानिक विकास। ठीक है, अब इसको क्या किया गया है, तीन भागों में बांटा गया है कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट को। पहला आता है ईस्ट इंडिया कंपनी का काल, जिसे ई आई सी मैंने लिखा है, जिसे सिर्फ कंपनी काल भी कहते हैं। फिर आता है ब्रिटिश क्राउन, फिर आता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। मतलब क्या है कि जब, अ, शुरुआती दौर में क्या था, एक कंपनी, एक ईस्ट इंडिया कंपनी के तौर पे भारत पे इनका एक व्यापारिक राज रहा था। फिर 1857 में क्या हुआ कि विद्रोह छिड़ी। आप सबको पता है कि 1857 में क्या था, भारत में जो आज़ादी की जो पहली लड़ाई जो छिड़ी हुई थी वो 1857 में छिड़ी थी। और फिर उसके बाद से क्या हुआ कि ब्रिटिश क्राउन सत्ते में आया। मतलब क्या किया कि पावर्स क्या करी गई यहाँ से ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिशर्स ने क्या किया, महारानी ने हटा करके और ब्रिटिश क्राउन को सारी पावर दे दी गई, जो कि चला था 1858 से जब तक हमारा देश आज़ाद हो गया नाइनटीन फिफ्टी, अ, सॉरी, 1947 तक। साथ ही फिर उसके बाद क्या होता है कि अब चूंकि क्या है कि जो संविधान जो बना तो उसके लिए क्या था, एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की भी स्थापना करी गई थी, क्योंकि वो आज़ाद हो गया 1947 में। पर यहाँ पे होता क्या है कि जो एक सभा जो बनाई गई कि देश को आज़ाद होने के बाद एक संविधान लागू किया जाएगा, ये जो भी एक प्रपोजल किया जाएगा, इसके लिए क्या कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की मांग थी। हमारे, अ, जो लेजेंड्स, जो लीडर्स हुआ करते थे, जो राजनेता थे, उन्होंने मांग इसको उठाई थी। और जब तक हमारे देश में संविधान लागू नहीं हो गया तब तक ये काल हमें देखने को मिला है। अब, अब ये सबको क्या है कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी का काल है ना, वो 1773 से 1857 है। मतलब 1773 में क्या आया था कि, आ, पहला रेगुलेटिंग एक्ट आया था, जिसमें क्या क्या कुछ पाबंदियां लगाई गई थी कंपनी पे। परंतु अब 1773 से पहले से पहले पहले हम थोड़ा सा मतलब एक पृष्ठभूमि तैयार करते हैं कि जो ये ब्रिटिश क्या था, ये कि तो यूरोपियन कंट्री से आए हुए थे, मतलब यूरोप के देश से क्या थे, ब्रिटिशर्स आए हुए थे। भारत में ब्रिटिश के आने से पहले भी कुछ कंपनी आई हुई थी, जो मैंने अपने जो मॉडर्न हिस्ट्री का सेगमेंट है उसमें बताया था। सबसे पहले पुर्तगाली आए हुए थे, फिर डच आए थे, ठीक है, फिर ब्रिटिश आए थे, फिर उसके बाद कौन से आए थे, फ्रेंच आए हुए थे। भारत में कुछ इस प्रकार से यूरोपियन कंपनी का आगमन हुआ था, जिसका डिटेल वीडियो मैंने मॉडर्न हिस्ट्री के सेगमेंट में तीन पार्ट में बनाए हुए हैं, पूरे डिटेल में उसको बताया है आप लोगों को, आप वहां जा करके इसको देख सकते हैं। अब इसकी बात करते हैं, क्या हुआ कि पहली जो यूरोपियन कंपनी का जो पहले जो शख्स आए वो थे वास्को डी गामा।
मैंने बताया हुआ था कि वास्को डी गामा 1498 में क्या हुआ था, भारत में आते हैं। और सबसे जो अहम देखने को मिला, क्योंकि शुरुआती दौर में क्या था कि जो भारत था ना, वो सिर्फ कृषि से उसका रेवेन्यू तो आता ही था, मतलब कृषि से बहुत सारा रेवेन्यू आता था, पर साथ ही साथ क्या था, एक इंडस्ट्रियल दौर भी था जहाँ पे भारत के मसाले, कपड़े, इन सब और जो आभूषण होते थे, जो सोने चांदी हुआ करते, इनका भी मतलब यूरोपियन देशों में काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। और वहाँ पर ये ले जाकर भारी मुनाफा यूरोपियन जो थे, ये ब्रिटिशर्स थे, पुर्तगाली थे या जो डच थे, ये वहाँ ले जा कर के काफ़ी ज़्यादा मुनाफा कमाते थे। तो यहाँ से क्रम आता है। फिर क्या हुआ इन्हीं सब के चक्कर में कि 1600 में क्या हुआ, ब्रिटेन में वहाँ की महारानी थी एलिजाबेथ। एलिजाबेथ ने क्या किया कि 1600 में, मतलब 31 दिसंबर 1600 में क्या किया उन्होंने कि एक कंपनी की स्थापना करी, जिससे कहा गया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करी गई ब्रिटेन में 31 दिसंबर 1600 में किया गया। महारानी जो थी एलिजाबेथ, उन्होंने एक royal charter royal charter issue किया, जिसे शाही जो आदेश कहते हैं उसके आधार पे किया गया। इसके तहत क्या किया गया कि कंपनी को जो एशिया के बाद मध्य एशिया या जो का जो भाग है और जो पश्चिमोत्तर भारत का जो भाग है, उसमें क्या कहा है कि वहाँ पर जाइए और व्यापार करने का एक अधिकार दिया गया पंद्रह सालों के लिए। और जो इसके संस्थापक रहे थे ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, उनका नाम है जॉन वाट्स। जॉन वाट्स ने इस ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करी थी महारानी के रॉयल ऑर्डर पे। और उस कंपनी को उस वक्त बनाने में जो खर्च आया था वो आया था तीस हज़ार एक सौ तैंतीस पाउंड, मतलब thirty thousand one thirty three pound का कुल खर्च, टोटल एक्सपेंस आया हुआ था east British East India company को बनाने में। फिर क्या हुआ कि अब क्या था कि कंपनी तो बन गई ब्रिटेन में, पंद्रह सालों के लिए ट्रेडिंग राइट्स, व्यापार का जो अधिकार था वो भी उनको दे दिया गया। अब क्या था कि यूरोपियन कंट्री से, ब्रिटेन से कोई ना कोई तो भारत में या, या जो एशिया का जो देश है, एशिया का जो भाग है, मध्य एशिया का जो भाग, वहाँ किसी ना किसी को तो भेजेंगे ना एक प्रपोजल लेकर के। कि उस वक्त क्या था कि भारत के अगर मैं बात करूँ तो उस वक्त मुगल वंश का जो शासन चल रहा था, जो काफ़ी शक्तिशाली वंश के नाम पे भी एक जाना जाता है। और जब ये सारी घटनाएं हुई थी, क्योंकि जब कंपनी की स्थापना हुई सोलह सौ में, उस वक्त जो मुगल समाज, जो मुगल शहंशाह जो काबिज था भारत की गद्दी पे, वो थे अकबर। परंतु क्या होता है फिर आगे चल के अकबर की मृत्यु हो जाती है और उनका जो बेटा था जहांगीर, वो गद्दी पे काबिज होता है। और 1608 में क्या होता है कि कैप्टन विलियम हॉकिंस जो थे वह ब्रिटेन से भारत आते हैं, जहांगीर के दरबार में पेश होते हैं। जिस समुद्री जहाज़ से आए हुए थे, जिस मर्चेंट शिप से वो आए हुए थे, उस जहाज़ का नाम था हेक्टर। मतलब कि हेक्टर शिप से कैप्टन हॉकिंस जो थे वह भारत आते हैं। ये प्रश्न पूछा जा चुका है कि जो हेक्टर कैप्टन हॉकिंस हैं वह किस जहाज़ के, उस जहाज़ का नाम क्या था, उस शिप का नाम क्या था जिससे वो भारत में दाखिल हुए थे। और ये क्या करते हैं कि जहांगीर के दरबार में पहुंचते हैं, अपना एक प्रपोजल लेकर के पहुंचते हैं कि हाँ हम आपके जो, क्योंकि अब क्या था कि जो आने का जो मार्ग था वो कौन सा मार्ग था, जो अगर ये बात की जाए तटीय जो मार्ग था, जो जो समुद्री मार्ग था, जो दक्षिणी हिस्सा जो पड़ता था, कोची का हिस्सा पड़ता था, वहीं से सारी यूरोपियन कंट्री भारत में दाखिल हो रहे थे। वहाँ से दाखिल होने के साथ क्या हुआ कि अब जब ये एक प्रपोजल दिया इन्होंने कि जो मैं कैप्टन हॉकिंस थे, जहांगीर को प्रपोजल दिया कि हाँ हम आपके पश्चिमी तौर का जो जो आपका जो कोस्टल एरिया है, जो या पश्चिम का जो भाग है, वहाँ पे अलग अलग जगहों पे हम क्या करते हैं, अपनी कोठी, अपनी फैक्ट्री बनाना चाहते हैं। फैक्ट्री के यहाँ पे ये मतलब नहीं है कि वहाँ पे किसी चीज़ का निर्माण होता था। इसको आप समझिए ना कि कोई भी आज के तारीख में अगर कोई कंपनी है तो उसका एक हेडक्वार्टर होता है ना, एक ऑपरेटिंग हेडक्वार्टर, जहाँ से पूरे जगह का, पूरे इलाके की निगरानी की जाती है, इसके एम्प्लॉय को देख रेख की जाती है। इसी के तहत क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि हमें एक कंपनी की स्थापना, एक कोठी की स्थापना करनी है, इसकी ज़रूरत है। तो जहांगीर ने क्या किया कि एक शाही फरमान जारी करके उन्हें आदेश दे दिया और कहा कि ठीक है, आप सूरत में अपनी फैक्ट्री खोल सकते हैं। तो जब कैप्टन हॉकिंस आए तो उसी वक्त क्या हुआ, 1608 में ही जहांगीर ने शाही फरमान के जरिए सूरत में अंग्रेज़ों को फैक्ट्री कोठी खोलने की अनुमति दे दी। परंतु क्या हुआ था कि वहीं एक दौर था कि पहले से भी भारत में पुर्तगाली और डच, ये दो यूरोपियन कंपनियां थी जिनका दबदबा बना हुआ था। क्योंकि ये क्या था कि अब ये एक दौर बोल सकते हैं कि चूंकि मुगल साम्राज्य इतना बड़ा और इतना समृद्ध साम्राज्य हो चुका था, तो अब अकबर की मृत्यु के बाद अकबर एक महान शासक के तौर पर उभरे और इनका जो बेटा हुआ जहांगीर, वो उतना सामर्थ्यवान कहा जाता है नहीं हुआ। तो यहाँ पे क्या था कि बड़े साम्राज्य के बदले एक राजस्व, एक रेवेन्यू उसे आ रहा था और वो उसी का उपभोग करके अपने जीवन, अपने मतलब ऐशो आराम में मस्त था। और यूरोपियन कंट्रीज में क्या था, व्यापार के नाते क्या था, पुर्तगाली और डच ये दो कंपनी आई हुई थी और उनसे जहांगीर को मुगल दरबार में एक अच्छा खासा आमदनी, अच्छा खासा कोष आ रहा था। जो ब्रिटिश थी वह एक स्टार्टअप, एक नई कंपनी के तौर पे आ रही थी। तो इससे क्या था, जहांगीर को खतरा भी था कि क्या पता ये जो ब्रिटिश कंपनियां हैं वो उतनी सफल हों या ना हो, तो उतना राजस्व इनको मिले या ना मिले। और थोड़ी बहुत बोलते हैं कि कानाफूसी भी इस टाइम में चल रही थी कि जो पुर्तगाली थे, जो डच थे, वो जहांगीर की कानाफूसी कर रहे थे। तो 1608 में क्या किया कि प्रथम फैक्ट्री बनाने का आदेश तो दे दिया सूरत में, परंतु बीच में क्या हुआ, मतभेद के कारण, आपसी मतभेद के, मतलब अंग्रेजों और जहांगीर के मतभेद के कारण क्या हुआ कि वो फैक्ट्री का काम वहीं पे बीच में रुक गया। और फिर क्या हुआ, वो काम को कब कंप्लीट किया गया, तो 1613 में उस सूरत के फैक्ट्री को कंप्लीट किया गया। पर इसी दौरान क्या हुआ, 1611 में ही एक नई फैक्ट्री बन के शुरू हो गई अंग्रेजों की, कहाँ पे हुई, मसूलीपट्टनम में शुरू हो गई। तो पहली फैक्ट्री अंग्रेजों की जो बनाने का आदेश दिया गया था वो सूरत में, और पहली फैक्ट्री जो बन के तैयार हुई वो मसूलीपट्टनम में थी। अभी जो अंग्रेज़ थे ये इतने से ही खुश नहीं थे। अब ये चाहते थे कि चूंकि मुगल साम्राज्य क्या था, एक काफ़ी फैला हुआ साम्राज्य था, भारत का लगभग हर प्रांत, हर जो सूबे में उनका कब्जा था। और ये अंग्रेज़ क्या चाहते थे कि धीरे धीरे करके जहाँ जहाँ इनकी रियासत है, जहाँ जहाँ इनका कब्जा है, वहाँ पे क्या करे कि अपनी कोठी खोले, अपनी फैक्ट्री खोले। इसी के कारण क्या हुआ कि 1615 में, क्योंकि अब चूंकि ये सब सारे कार्यकाल चल रहे हैं तो, तो उसी दौरान क्या हुआ कि ब्रिटेन की जो महारानी थी एलिजाबेथ, उनका देहांत हो जाता है और गद्दी पे बैठते हैं, कौन बैठते हैं, जेम्स फर्स्ट।
जेम्स प्रथम क्या होता है, ब्रिटेन के गद्दी पे काबिज होते हैं और उन्होंने एक दूत को भेजा जिसका नाम था sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe 1615 में क्या होता है, फिर से जहांगीर के दरबार में पेश होते हैं और इस पर क्या था कि इनका प्रपोजल था कि जहाँ जितना जहाँ जहाँ मुगल साम्राज्य का फैला हुआ है वहाँ वहाँ ये क्या करना है, अपनी कोठी खोलना चाहते हैं। और चूंकि क्या था, एक आमदनी, एक राजस्व के लालच में क्या था कि जहांगीर ने अनुमति देते चला गया और इन्होंने क्या करी, अपनी फैक्ट्रियाँ खोलनी शुरू करी। अब क्या हुआ कि पुर्तगाली जो थे वो पहले से आए हुए थे, मतलब काबिज थे। ब्रिटेन की शक्तियाँ क्या थी कि वो एक तरह से बोला जाए कि नई शक्तियाँ थी। तो क्या हुआ यहाँ पे कि एक मैट्रिमोनियल अलायंसेस देखने को मिला 1661 में। 1661 में पुर्तगाली और अंग्रेजों के बीच में, ब्रिटेन के बीच में एक मैट्रिमोनियल, एक वैवाहिक संबंध देखने को मिला, जहां पे क्या हुआ कि पुर्तगाल की एक महारानी, सॉरी राजकुमारी हुआ करते थे जिनका नाम था कैथरीन। उनकी शादी कर दी गई किसके साथ, कैथरीन की शादी कर दी गई ब्रिटेन के जो क्राउन प्रिंस थे, जो प्रिंस थे उनका नाम था चार्ल्स सेकंड। चार्ल्स सेकंड से क्या था, कैथरीन की शादी कर दी जाती है और बदले में क्या था, बॉम्बे उनको दहेज के रूप में दे दिया जाता है। तो और इसके बाद क्या हुआ, पुर्तगाली और अंग्रेजों में जो आपसी जो दुश्मनी थी वो एक तरह से कहा जाए वैवाहिक संबंध होने के कारण थोड़ी सी कम हो गई थी। परंतु क्या था, पुर्तगालियों को धीरे धीरे इन्होंने, अंग्रेजों ने उनका पत्ता साफ कर दिया। ये सारी जब घटनाएं चली रही थी और अब यहाँ पे क्या था कि आ, बीच में क्या था कि ये सारी घटनाएं आ रही हैं, हो रही हैं धीरे धीरे, और डच से लड़ाई हुआ, कई सारी घटनाएं हुई और इन सब से करते गए और अंग्रेज अपना कब्जा पूरे भारत पर जमाते गए। फिर क्या हुआ, यही एक दौर था जब भारत में मुगल वंश का शासक औरंगजेब की मृत्यु के बाद काफ़ी कमज़ोर पड़ गया, क्योंकि 1707 में जब औरंगजेब की मृत्यु हो गई तो उसके बाद जो शासक गद्दी पर बैठ के उठा, जिसे कहा गया शाह आलम फर्स्ट जो था वो गद्दी पर बैठा, जिसे बहादुर शाह फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं। वो गद्दी पर बैठा, उतना काबिज नहीं था। उसके बाद से जो अपकमिंग जो शासक बनते गए वो और भी नकारे और निकम्मे होते गए। और फिर आता है जो था फर्रुखसियार। फर्रुखसियार जो था उसने क्या किया कि अंग्रेज़ों को महज तीन हज़ार रुपये के एक वार्षिक जो कर है या फिर रुपए बोलते हैं उस पर क्या किया अंग्रेज़ों को इसने 1717 में क्या किया कि एक शख्स आते हैं ब्रिटिश राजदूत जिनका नाम था जॉन शेरमन, उसके दरबार में फर्रुखसियार के, और उस वक्त फर्रुखसियार ने तीन हज़ार के वार्षिक के अपने आय पे क्या किया कि उनको बंग, जो बंग थी बंगाल का जो हिस्सा था या फिर जो एक रियासत का जो हिस्सा था, क्या किया कि उसने कि कहा कि आप वहाँ पे टैक्स फ्री व्यापार आप कर सकते हैं, जिसको क्या किया इतिहास में दस्तक के नाम से जाना गया और इसे 1717 का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। ये सब घटनाएं बढ़ती गईं। औरंगजेब और सॉरी जो अंग्रेज़ थे वो इतने खुश नहीं रहा करते थे। फिर एक मौका मिल गया इनको, कब, जब सत्रह सौ सत्तावन में जो कब क्या हुआ, बैटल ऑफ प्लासी, प्लासी का युद्ध हमें सत्रह सौ सत्तावन में देखने को मिला। यह कोई बहुत बड़ी लड़ाई नहीं थी, यह एक विश्वासघात की लड़ाई से कहते हैं कि वो यहाँ पे हुआ करती थी। उस पर बंगाल के जो नवाब हुआ करते थे जिनका नाम था सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला क्या था, वो अंग्रेज़ों को मतलब नहीं चाहते थे कि अंग्रेज़ अपना बंगाल में आकर के अपना कारोबार करें या फिर देखें।
तो उन्होंने क्या किया कि कासिम बाजार के क्षेत्र पे आक्रमण किया हुआ था, सत्रह सौ छप्पन में किया था। फिर क्या हुआ कि अंग्रेज वहाँ से भाग के फुल्टा द्वीप पे जाके छिप गए थे और फुल्टा द्वीप पे छिपने के साथ क्या हुआ कि फिर एडमिरल वॉटसन और रॉबर्ट क्लाइव ने मिल करके सिराजुद्दौला पे हमला किया और क्या किया कि इसे एक शर्मनाक संधि करनी पड़ गई थी सिराजुद्दौला को, अलीनगर की संधि, जिसके कारण क्या हुआ सिराज, और इसी दौरान क्या हुआ कि अंग्रेजों ने जो सिराजुद्दौला के कुछ भरोसेमंद जो शख्स थे, इतिहास में जो नाम कुछ हम देखने को मिलते हैं, जिनका नाम था मीर जफ़र देखने को मिले, मानिक चंद देखने को मिले, राय दुर्लभ देखने को मिले, अमीर चंद देखने को मिले, ये सब कुछ नाम देखते हैं जिन्होंने क्या किया कि इस सिराजुद्दौला से दगाबाजी करी थी और ये अंग्रेजों के साथ मिल गए थे। जब ये लड़ाई हुई थी बैटल ऑफ प्लासी, जब ये जो बैटल ऑफ प्लासी हुई कब हुई थी ये तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन के, और ये कहाँ हुई थी, भागीरथी नदी के तट पे इस लड़ाई को देखा गया था। वहाँ पे कोई बहुत छोटी लड़ाई हुई थी वहाँ, जहाँ एक तरफ इन सारे लोगों ने दगाबाजी करी, वैसे ही क्या था कुछ लोग, दो ऐसे शख्स थे जिन्होंने क्या था कि सिराजुद्दौला का साथ दिया था इस लड़ाई में, और बट वो हार गए थे और मारे गए थे। और जो इस सिराजुद्दौला को क्या था, जो इसका आ, मीर बख्शी था, जो एक पद हुआ करता था, उस पद पे कौन बैठा था, मीर जफर बैठा हुआ था। तो उसके बेटे ने क्या था, जिसका नाम था मीरन, मीरन ने सिराजुद्दौला को बंदी बनाया था और इस प्लासी के युद्ध के बाद उसकी हत्या कर दी थी। और उसके बाद गद्दी पे जो नवाब के तौर पर बंगाल में कौन बैठा था, मीर जो था वो मीर जफर बैठा था। बाद में मीर जफर ने को लगा कि नहीं, उसने अंग्रेज़ों के साथ ये संधि करके एक उनका साथ देकर गलती करी, क्योंकि अंग्रेज जो थे वो लगभग तीन करोड़ का सिर्फ जो रॉबर्ट क्लाइव था वो उपहार और के नाम पे इनसे वसूली कर चुका था। तो इसने थोड़ा सा विरोध किया और षड्यंत्र के पूर्वक क्या किया कि अंग्रेजों ने मीर जफर को हटा दिया और फिर मीर कासिम को गद्दी पे ला दिया। मीर कासिम के साथ भी क्या हुआ कि उसको भी लगा कि नहीं कि जो अंग्रेज हैं वो उसका इस्तेमाल कर रहे हैं अपने शाही खजाने को लूटने के लिए। और जो मैंने बताया कि सत्रह सौ सत्रह में जो दस्तक का जो घटना हुआ था, जहाँ पे टैक्स फ्री राइट करने के लिए अंग्रेजों को दिया गया था, उसका दुरुपयोग करना भी अंग्रेजों ने शुरू कर दिया, क्योंकि छोटे व्यापारियों से क्या किया इन लोगों ने, अंग्रेजों ने, कि छोटे व्यापारियों के एक इंटरमीडिएट चैनल के तौर पर काम करने लग गए और राजस्व की जो पूर्ति होती थी वो बंगाल को न जा करके इन अंग्रेज़ों के पास जाने लगी। तो फिर मीर कासिम ने भी क्या किया कि छोटी मोटी कई सारी लड़ाइयाँ लड़ी, जिसमें हार के चला गया। वो कहाँ चला गया, ये अवध के क्षेत्र में चला गया और फिर से गद्दी पे अंग्रेजों ने मीर जफर को बिठा दिया। और ये जब ये सत्रह सौ चौंसठ में क्या होता है कि जब मीर कासिम भाग के अवध जाता है, वहाँ पे उस वक्त नवाब कौन थे, शुजाउद्दौला थे। और वहाँ पे एक मुगल जो भगोड़ा मुगल शासक जिसे कहते हैं शाह आलम सेकंड, वो भी वहाँ आया था। तो इन तीनों ने क्या किया, एक अलायंस बनाया, एक सहमति बनाई और इन तीनों ने क्या किया कि एक लड़ाई देखने को मिल रही है बक्सर, जो कि बिहार में पड़ता है। बाईस अक्टूबर 1764, ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर 1764, सत्रह सौ चौंसठ में एक लड़ाई देखने को मिलती है, जहाँ पे इन तीनों ने ये एक साथ हो गए थे और एक अंग्रेज थे जिसका नेतृत्व कौन कर रहा था, हेक्टर मुनरो कर रहा था। हेक्टर मुनरो जो था वो ब्रिटिश आर्मी का नेतृत्व संचालन कर रहा था। वहाँ पे लड़ाई काफ़ी होती है और हेक्टर मुनरो जीत जाता है। और वहाँ के बाद क्या होता है, इस लड़ाई के पूरा निचोड़ जो होता है एक संधि पे जाके खत्म होती है, जिसे हम कहते हैं इलाहाबाद की संधि, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद कहते हैं। और उस वक्त दो संधि हमें देखने को मिली। पहली संधि हुई थी 12 अगस्त 1765 को, दूसरी संधि हुई थी 16 अगस्त 1765 को। पहली संधि हुई थी ना, ये संधि कब हुई थी, किसके किसके बीच में, उस वक्त जो एक काफ़ी ही बोलते हैं करप्ट जो एक ब्रिटिशर्स था जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव, और जो क्या थे ये शाह आलम जो थे ना, इनके बीच में यहाँ पे संधि हुई थी। और इस वक्त जब ये संधि हुई थी, क्योंकि जब ये बक्सर की जब लड़ाई हुई थी तो बंगाल का नवाब कौन था, मीर जफर था। जब ये संधि हुई तो चूंकि इसके इस संधि और लड़ाई के बीच में क्या हुआ था कि मीर जफ मीर जफर की मृत्यु हो जाती है और उसका बेटा नजमुद्दौला जो नवाब की गद्दी पे बैठ जाता है। तो संधि के दौरान नजमुद्दौला था नवाब वो बंगाल का, शाह आलम सेकंड और जो रॉबर्ट क्लाइव थे इनके बीच में संधि होती है, जहाँ पे क्या हुआ था कि अंग्रेज़ों ने क्या किया कि बिहार, बंगाल और उड़ीसा में मतलब जो उसके दीवानी राइट थे वो अपने अंदर ले लिया, अपने पास ले लिया। मतलब दीवानी कहते हैं कि फाइनेंस होता है, एक राजस्व, एक रेवेन्यू जो आता है ना, उसको दीवानी कहा गया है, ठीक है। इसको अपने अंदर में ले लिया। साथ ही साथ क्या किया कि अवध से क्या किया कि इलाहाबाद और कड़ा का जो क्षेत्र था वो शाह आलम को दे दिया गया। और शाह आलम पहले मुगल शासक बने जिनको अंग्रेज़ों ने अपना पेंशनर बनाया। महज 26 लाख रुपए के सालाना पेंशन इनको शाह आलम सेकंड को अंग्रेज़ों ने देना शुरू कर दिया। जब ये सब कुछ दे रहे थे और उसके साथ एक और चीज़ देखने की, और जब ये घटना हुई तो इससे अंग्रेज़ों को थोड़ा सा लगा कि नहीं शायद आगे विद्रोह देखने को मिल सकता है, इसलिए लगभग छः सालों तक क्या किया अंग्रेज़ों ने शाह आलम सेकंड को उस इलाहाबाद के किले में ही नज़रबंद कर दिया, मतलब एक वर्चुअल प्रिजनर के तौर पर उनको रखा हुआ था। और इस रॉबर्ट क्लाइव ने ही 1765 में ही, ठीक है, डुअल गवर्नमेंट जिसे द्वैत शासन भी कहते हैं, ये शुरुआत करी। डुअल गवर्नमेंट क्या होता है कि दो चीज़ें होती हैं डुअल गवर्नमेंट में। अगर मैं बात करूँ, एक चीज़ें क्या होती हैं, निज़ामत, एक, एक को हम क्या कहते हैं निज़ामत, दूसरे को कहते हैं दीवानी। इसमें क्या किया अंग्रेजों ने डुअल गवर्नमेंट जो रॉबर्ट क्लाइव ने शुरू किया, दीवानी का जो अधिकार था, जो फाइनेंस जो वित्त का अधिकार था, ये अंग्रेजों को दे दिया। निजामत का कहते हैं यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन का काम था, वो नवाब को दे दिया। परंतु क्या था कि ये जो नवाब का जो पोस्ट था उसको हटा करके डेप्यूटी सूबेदार का पोस्ट ला दिया और उसे नियुक्त करने का काम भी ब्रिटिशर्स को दे दिया। मतलब क्या था कि पूरी तरह से जो कमांड था वो इसने रॉबर्ट क्लाइव ने ब्रिटिशर्स के हाथों में सौंप दिया कि हाँ जो कंपनी जो चाहेगी वह इस तरह से कर लेंगे। तो एक सवाल पूछा जाता है कि डुअल गवर्नमेंट किसने शुरुआत करी थी बैटल ऑफ बक्सर के बाद, तो किसने, रॉबर्ट क्लाइव ने शुरुआत करी थी और ये लगभग सात सालों तक चला था, 1772 तक चला था। और दूसरी संधि जो हुई थी वो जो अवध के जो नवाब थे शुजाउद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच में हुई थी, जहाँ पे क्या हुआ था कि पचास लाख रुपए का चूंकि इन्होंने क्या किया, शुजाउद्दौला ने इस शाह आलम और मीर मीर कासिम का साथ दिया था, तो बदले में क्या उस वार, उस लड़ाई के मुआवजे में पचास लाख रुपए इनको देना पड़ा था अंग्रेजों को। साथ ही साथ अंग्रेजों ने इतना ही नहीं किया, उनका चुनार का जो दुर्ग था वो अपने कब्जे में कर लिया था। और ये भी एक डील साइन किया कि जब भी जब भी अवध में क्या हुआ कि एक ही अवध को जब भी कोई लड़ाई की में सब सेना की ज़रूरत पड़ेगी तो अंग्रेज़ देंगे सेना, परंतु उस सेना का मुआवजा, खर्च, जो उतने भी एक्सपेंसेस हैं वो अवध को, नवाब को अपने जेब से देना पड़ेगा। तो ये दो संधियां देखने को मिलती हैं। और इस पूरे बक्सर की लड़ाई के बाद क्या हुआ कि दो जो था इंडियन शासकों के हाथ में कमान दे दी गई, बंगाल का कमान दे दिया गया, मोहम्मद रज़ा खान को डेप्यूटी दीवान बना दिया गया और राजा सिताब राय को बिहार का डेप्यूटी दीवान यहाँ पे बना दिया गया था। अब ये सारी जब घटनाएं हो गई तो सात सालों तक क्या था कि डुअल गवर्नमेंट का जो जो समयकाल था 1765 से 1772 तक ये चला था। यह वो दौर था जो सबसे बोला जाता है ब्रिटिश काल का सबसे भ्रष्टतम शासनकाल देखने को मिला इस टाइम पे। ये वो दौर था जहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव जो था वो सबसे भ्रष्ट ब्रिटिशर्स के तौर पे जाना गया, क्योंकि उस वक्त क्या था, पहला पॉइंट यहाँ पे मैंने लिखा है rampant corruption among servant of company to rich themselves. यहाँ पे क्या हुआ कि जो कंपनी में जो एम्प्लॉय, जो लोग काम कर रहे थे, जो ब्रिटिशर्स काम कर रहे थे, वहाँ पे सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार देखने को मिला। इन्होंने अपनी जेब भरना शुरू कर दिया। नौबत यह आया कि आगे चल कर के, ठीक है, कंपनी जो था वो बैंकरप्सी का मतलब क्या था कि दिवालिया होने के मुकाम पे पहुंच गया। कंपनी दिवालिया हो रहा है, बट जो अंग्रेज, जो ब्रिटिशर्स जो उस कंपनी में काम कर रहे हैं, जो उसके एम्प्लॉय हैं, जो उसके देख रेख कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो फ्लॉरिश कर रहे हैं, फ्लोरिशिंग कर रहे हैं। मतलब क्या है कि वो तरक्की कर रहे हैं। यहाँ पे आप खुद समझ सकते हैं कि आप यहाँ पे कंपनी को लूट लूट के उसका राजस्व को अपने जेब में अपने पास रख रहे हैं और कंपनी की दिवालिया होती जा रही है। इनकी एक ही पॉलिसी थी इस पूरे ड्यूअल गवर्नमेंट में, एक्सेसिव रेवेन्यू कलेक्शन। किस तरह से, चाहे वो उपहार के से हो, राजस्व से हो, भूमि से हो, कृषि से हो, व्यापार से हो, लड़ाई से हो, किसी तरह ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू, राजस्व की आमदनी की जाए, यही इससे पूरे डुअल गवर्नमेंट का जो था ये एक मेन मोटो था। फिर क्या होता है, 1772 में एक नए गवर्नर बंगाल के में बन के आते हैं, उनका नाम था, उनका नाम क्या था कि जो सेवेंटी सेवेंटी टू में जो बंगाल का जो गवर्नर आए थे, जिनको क्या किया था, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल भी बनाया गया था, उनका नाम था वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन हेस्टिंग जब आए तो उन्होंने क्या किया, इस डुअल गवर्नमेंट को पूरी तरह से समाप्त कर दिया। तो जब हम अपना अगला जो लेक्चर करेंगे उसमें हम क्या देखेंगे कि शुरुआत करेंगे हम इस 73, अब यहाँ से हम शुरुआत करेंगे, असली शुरुआत 73 के जो रेगुलेटिंग आया था, एक्ट आया था, क्या क्या चीज़ें देखने को मिली और किन परिस्थितियों के बाद से रेगुलेटिंग क्यों लाया गया था हमारे भारत में, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। जो अपना हमारा जो वीडियो होने वाला है ये तीन चार वीडियो का सीरीज बनेगा सिर्फ ये कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट, संवैधानिक विकास का। ये जब पूरी तरह से खत्म हो जाएगा फिर मैं सोर्सेज ऑफ indian constitution बताऊंगा कि जो जो हमारे संविधान लिखे गए हैं उनके स्रोत क्या क्या हैं, और उसके बाद भी हम बात करेंगे जो न्यायिक जो प्रणाली है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो एग्जीक्यूटिव है, जो लेजिस्लेटिव है, जो जुडिशियरी है, इन सारी चीज़ों को डिटेल में हम बात करने वाले हैं। तो अगर आपका वीडियो आज का जो भी वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक किया कीजिए। इससे क्या होगा कि हम हमारा उत्साह बढ़ेगा और हम और बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे ताकि आपको और अच्छी नॉलेज दे सकें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक be safe and be happy.